सो हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरे चैनल कंपटीशन गुरु पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं आपके आने वाली परीक्षाओं के बारे में, जिसमें आपको ये synonyms देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो से एक भी सिनोनिम बाहर नहीं जाएगा। मेरा मतलब इस वीडियो से नहीं, आगे आने वाली जितनी भी मेरी वीडियो होंगी उससे आपको बाहर एक भी सिनोनिम देखने को नहीं मिलेगा, चाहे वो एयरफोर्स का एग्जाम हो, चाहे वो नेवी का एग्जाम हो, चाहे वो एनडीए का एग्जाम हो। तो थोड़ा सा विश्वास ज़रूर रखना, क्योंकि आपको वीडियो में इतना अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया गया है, आपको किसी भी चैनल पर नहीं मिलेगा। चाहे तो आप प्रोवाइड उसको कंपेरिजन करके भी देख सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। आज की वीडियो का मैं लाइक का एम रखता हूँ, लगभग आपको 50 लाइक करके ही जाना है। तो मैं आपको बता दूँ, वीडियो को यार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दिया करें, जिससे उनका भी फ़ायदा हो सके। और वीडियो को आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं इसका लिंक दे दूंगा, वहाँ पर इसको पीडीएफ को डाल दूंगा और वहाँ से आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देना, वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मेरे वन थाउजेंड सब्सक्राइब भी पूरा पूरे नहीं हुए हैं और उनको सब जल्दी से जल्दी पूरे करवा दें तो thanks thanks रहेगा आपके लिए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे अल्फ़ाबेट ए से लेकर के, अब ये आपको इसी वीडियो में केवल ए वाले अल्फ़ाबेट के हैं जो भी सब देखने को मिलेंगे। इसमें मैंने एंटोनिम नहीं रखे हैं, सिर्फ synonyms ही इसमें रखे हैं। तो इसमें आपको देखने को मिलेंगे फोर्टी synonyms. फोर्टी synonyms के बाद आपको देखने को मिलेंगे antonyms. तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में पहला प्रश्न है आपके पास फॉरगो। फॉरगो वर्ड दिया हुआ है। फॉरगो का मतलब आपको पता होता है छोड़ना या त्यागना होता है। तो आपको पता है इनके मैंने synonyms रखे हैं यहाँ पर, लगभग आपके फाइव टू सिक्स सिनोनिम इसमें रखे हैं। तो पहला है यहाँ पर अबेंडन। अबेंडन का मतलब ये होता है त्यागना। दूसरा है डेजर्ट। डेजर्ट डेजर्ट का भी मतलब त्यागना या छोड़ना होता है। लीव, लीव का मतलब भी छोड़ना या त्यागना होता है। जैसे अगला है क्वाइट। क्वाइट का भी मतलब छोड़ना या त्यागना। रिनाउंस, रिनाउंस आपने वर्ड का बहुत बार सुना होगा, जिसका मतलब भी त्यागना ही होता है। तो आपके पिछली एयरफोर्स की परीक्षा में आया था अबेंडन। अबेंडन का मतलब त्यागना होता है। तो ये आपको सौ परसेंट इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो इसको आपको याद करके रखना है। अगला है रिनाउंस और सरेंडर। ये सब फॉरगो के यानी कि त्यागना के ही synonyms हैं। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगली वीडियो में आपको एंटोनिम इसी इसी तरीका के एंटोनिम बना के दूंगा। तो चलिए अगला वर्ड है हमारे पास नष्ट करना। नष्ट करना जिसका मतलब होता है अबॉलिश। अबॉलिश ये भी अल्फ़ाबेट ए पर ही है, अल्फ़ाबेट ए पर है नष्ट करना। इसका अगला है कैंसिल। कैंसिल करने में करना भी नष्ट करना होता है। नलीफाई, अनुअल, इनवैलिडेट भी करना होता है, निगेट वाने और सेट असाइड। ये आपका फ्रेजल वर्ब है, ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट फ्रेजल वर्ब है। सेट असाइड इसका मतलब होता है कैंसिल करना। तो अगर आप कहेंगे तो मैं प्रपोजिशन और फ्रेजल वर्ब पर भी वीडियो बना दूँगा। तो चलिए अगला अगला है हमारे पास वर्ड एब्रप्ट। एब्रप्ट का मतलब होता है सडन। सडन का मतलब अचानक। आपको पता होगा सडन तो आपने सुना ही होगा, सडन का मतलब होता है अचानक। तो इसके और सिनोनिम दिए हुए हैं, जैसे हरिड है, हरिड माने जल्दी या अचानक, सडन, ब्लंट। अगला है हमारे पास ब्लंट। ब्लंट भी होता है, जिसका मतलब ये होता है अचानक। तो आपको मैं बता दूँ, जो एयरफोर्स सॉरी नेवी का एग्जाम हुआ था 2019 में फरवरी में, तो एक शिफ्ट में आया था ब्लंट, जिसका मतलब होता है एब्रप्ट, अचानक। तो इस वीडियो में मैंने प्रीवियस प्रीवियस ईयर भी कुछ जो वर्ड हैं वो रखे हैं, आपको अच्छे से इस वीडियो को देखना है। और अगला है आपके पास कर्ट। कर्ट का मतलब ही होता है अचानक। तो कहने का मतलब है जो भी यहाँ पर मैंने ऑप्शन में रखे हैं वो आपके इस सारे के सारे synonyms हैं, एक भी एंटोनिम नहीं है। आप इनको अच्छे से लिख लेना, नोट्स बना लेना। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो कमेंट जरूर कर देना, मैं इसकी पीडीएफ को एक लिंक भेजूंगा, वहाँ से आपको डाउनलोड करना है। अगला है brusque, B R U S Q E, brusque का मतलब ये होता है अचानक। तो अगर आपको लगे थोड़ी सी मेहनत हुई है इस वीडियो में, जैसे कि इतने इम्पोर्टेंट वर्ड हैं जो मैंने कलेक्ट किए हैं गूगल से और प्रीवियस ईयर एसएससी और सीएचएसएल के जो मॉक टेस्ट है उनसे, और इनको मिला करके मैंने पीडीएफ बनाई है। तो यार आपको पता है मेहनत दो से ढाई घंटे लगते हैं, और आप इसको वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। चलिए अगला है हमारे पास शब्द सामान्य या गूढ़। इसका इंग्लिश में होता है एब्स्ट्रैक्ट। आपने नाउन भी पढ़ा होता पढ़ा होगा एब्स्ट्रैक्ट नाउन, जिसका मतलब होता है भावात्मक संज्ञा। तो सामान्य या गूढ़ भी होता है, जैसे इनके सिनोनिम में hypothetical, theoretic, academic, speculative, ideal और एब्स्ट्रूस। तो इतने सारे इसके मैंने synonyms दिए हुए हैं। इनका सबका मतलब होता है भाव, सामान्य, गूढ़, भावात्मक, आपको पता होगा। हाइपोथेटिकल भी होता है, और इनके थ्योरेटिक भी दिया हुआ है, एकेडमिक भी दिया दिया हुआ है। तो इन सारे ये सब इनके synonyms होते हैं। तो आप इनको लिख लेना या फिर याद कर लेना। अगर आपको मॉक टेस्ट के रूप में चाहिए तो मैं अगली वीडियो से मॉक टेस्ट के रूप में लूँगा और इनको मिक्स करके लाऊंगा, आपको पहचानने होंगे। जो भी तरीका आपको अच्छा लगे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, मैं उसी के ऊपर वीडियो को बना दूंगा। तो इनको आपको याद कर लेना। चलिए अगला वर्ड देखते हैं। अगला है एब्जर्ड। एब्जर्ड का मतलब होता है एकदम भद्दा सा। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, इसका हिंदी भी मैंने आपको लिख दिया है। इसका मतलब होता है निरर्थक, जिसका कोई भी अर्थ नहीं निकले। तो इनके इतने सारे सिनोनिम दिए हुए हैं, जैसे पहला है F double O L I S H, foolish. Foolish माने मूर्ख भी होता है, निरर्थक, भोंदू, अनइम्पोर्टेंट आपको पता है। ईडियोटिक, जैसे आपको बोलते हैं ईडियट, तो वो ही उसी से बना है ईडियोटिक। आई से लगता है वो क्या होता है, नाउन होता है।
सिल्ली, जैसे आप बोलते हैं सिल्ली हो क्या, तो सिल्ली का मतलब वही होता है मूर्ख। इनसेन, इनसेन भी होता है जिसका मतलब होता है निरर्थक, सामान्य, भोंदू, भोंदू भी इसको बोल सकते हैं। नॉन सेंसिकल, आपने पढ़ा होगा सेंस और नॉन सेंस, तो उसी से बना हुआ है नॉन सेंसिकल। तो आपको पता है इतने सारे वर्डों को याद करने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन आपको करना है क्या, वीडियो को बार बार रिवाइज करके देखना है, टू गुना की स्पीड से भी देख लेना है एक बार सरसरी निगाह से, तो आपका काम हो जाएगा और इससे बाहर नहीं जाएगा अगले अगले आने वाली सीरीज में, उसकी मैं गारंटी लेता हूँ। अगला है मोरोनिक। मोरोनिक में ही होता है निरर्थक या सामान्य होता है। चलिए अगला प्रश्न है, सॉरी अगला वर्ड है अबंडेंस। अबंडेंट का मतलब होता है भरपूर। इसके बहुत सारे सिनोनिम जैसे यहाँ पर दिया हुआ है एम्पल, एम्पल का भी होता है। जैसे आपको और दिखाता हूँ मैं, जैसे ये दिए हुए हैं यहाँ पर जनरस, जनरस भी होता है, हैवी भी होता है, बाउंटीफुल भी होता है, प्लेंटीफुल भी होता है और सब्सटेंशियल होता है। तो इतने सारे वर्ड हैं जिसका एक ही मतलब होता है, वो क्या होता है, प्रचुर मात्रा में। तो आज की वीडियो में आपको मैंने कितने शब्द करा दिए, लगभग आपकी आज की इस वीडियो में मैंने आपको लगभग वर्ड करा, वर्ड करा दिए हैं फोर्टी वर्ड, वो भी किस अल्फ़ाबेट के, ए अल्फ़ाबेट के। लगभग ए अल्फ़ाबेट के मैं आपको दूंगा लगभग फाइव हंड्रेड क्वेश्चन। कितने, फाइव हंड्रेड क्वेश्चन। सोच के देखो, ए अल्फ़ाबेट के फाइव हंड्रेड तो आपको twenty five, twenty six into five hundred कर देने हैं, तो आपके पास कितना कलेक्शन हो जाएगा। जब आप करेंगे twenty five hundred into twenty six हर एक वर्ड के, तो सोचो कितने वर्ड हो जाएंगे। लगभग कम भी हो सकते हैं इसके, जैसे एक ही फाइव हंड्रेड ज़्यादा होते हैं तो ज़्यादा मिल जाएंगे और वर्ड के कम होते हैं तो कम मिल जाएंगे। तो उससे आपके पास बहुत अच्छा कलेक्शन हो जाएगा, उससे मैं गारंटी लेता हूँ एक ही बार नहीं जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो करते हैं लाइक, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।